राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारे YouTube channel ks3 radhe krishna shringar में आपका स्वागत है। यूं तो सभी मंगलवार को hanumanji की पूजा करना शुभ होता है, लेकिन ज्येष्ठ माह में पड़ने वाले मंगलवार का विशेष महत्व होता है। इन्हें बड़ा मंगलवार कहा जाता है क्योंकि ज्येष्ठ माह hanumanji को बहुत प्रिय है। ज्येष्ठ माह में ही hanumanji भगवान श्री राम से मिले थे। मान्यता है कि इन दिनों बजरंगबली की निष्ठापूर्वक पूजा करने से भक्तों के सभी कष्ट दूर होते हैं और इन मंगलवार में hanumanji को प्रसन्न करने के लिए hanumanji के निमित्त जो उपाय किए जाते हैं वह बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करने वाले होते हैं। इस मंगलवार के दिन सर्वत्र कल्याण का विशेष योग बन रहा है, जिसे स्वास्थ्य सिद्धि योग भी कहते हैं। यदि आप इस मंगलवार के दिन इस योग में कोई भी शुभ कार्य करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी। भगवान शिव के ग्यारहवें रुद्र अवतार भगवान हनुमान आपकी बाधाओं को दूर कर सफलताएं दिलाएंगे। ज्येष्ठ मंगलवार यानी कि बड़े मंगलवार के दिन hanumanji की पूजा अर्चना का विशेष फल मिलता है। इस दिन बजरंगबली की विधिवत पूजा अर्चना करने से दुख और दरिद्रता का नाश होता है, धन की कमी नहीं रहती। आज की इस वीडियो में हम आपको बजरंगबली को प्रसन्न करने का एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से बजरंगबली प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों के सभी संकटों को दूर करते हैं। इस उपाय को मंगलवार की शाम सूर्यास्त के बाद से रात्रि में आप किसी भी समय कर सकते हैं। इस उपाय को आप अपने घर पर या फिर hanumanji के मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। उपाय करने के लिए स्वच्छ वस्त्र धारण करें और अपने घर के मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। फिर एक लौंग, एक इलायची और एक पान का पत्ता लें। उन्हें शुद्ध जल से साफ कर लें। फिर बजरंगबली के सामने एक शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं। दीपक जलाने के बाद अब पान के पत्ते को प्लेट में रख लें। पान के पत्ते को आपको इस तरह से रखना है कि नसों वाली साइड नीचे हो और चिकनी साइड ऊपर हो। अब पान के पत्ते पर एक साबुत फूल वाली लौंग रखें जो पूजा में इस्तेमाल होती है। याद रखें, लौंग टूटी हुई ना हो, उसका फूल भी टूटा हुआ ना हो। और एक साबुत हरी छोटी इलायची रखें। इलायची भी पूरी साबुत होनी चाहिए, कटी फटी ना हो। पान के पत्ते पर लौंग इलायची रखने के बाद आप थोड़ी सी मिश्री रखें। अगर मिश्री ना हो तो थोड़ी सी शक्कर या चीनी भी रख सकते हैं। मिश्री रखने के बाद अब पान के पत्ते का बीड़ा तैयार करें।
बीड़ा तैयार करने के बाद राम नाम का जाप करते हुए हनुमान जी को भोग लगाएं। अगर आप मंदिर में यह उपाय कर रहे हैं तो इस बीड़े को आप भगवान जी के सामने सीधे जमीन पर ना रख दें, कोई दौना वगैरह लेकर जाएं और उसमें आप बीड़े को रखकर भोग लगाएं। कहते हैं कि मंगलवार के दिन हनुमान जी को बीड़ा अर्पित करने से वे काफी प्रसन्न होते हैं। इस उपाय को करने के लिए आप बाजार से पान का बीड़ा खरीद कर ना लाएं, क्योंकि बाजार से जो पान का बीड़ा आता है उसमें चूना, सुपारी वगैरह होते हैं। आप भगवान जी को इसी तरह का पान का बीड़ा बनाकर उसका भोग लगाएं। इससे हनुमान जी प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों की सभी मनोकामनाओं को पूरा करते हैं। हनुमान जी को पान का बीड़ा अर्पित करने के बाद राम चालीसा और हनुमान चालीसा का पाठ करें। अगर आपको किसी भी तरह की आर्थिक, मानसिक, पारिवारिक या व्यापारिक किसी भी तरह की कोई भी परेशानी है या फिर कोई बीमारी है या कोई संकट है तो आप पान का बीड़ा अर्पित करने के बाद राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें और बजरंग बाण का भी एक बार पाठ करें। पाठ करने के बाद भगवान श्री राम और बजरंग बली से अपनी मनोकामना पूरी करने की प्रार्थना करें। इस उपाय को करते समय आप कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। इस उपाय को आप जिस दिन करें उस दिन प्याज, लहसुन, मीट, अंडा, शराब, सिगरेट, तंबाकू वगैरह का सेवन ना करें। सात्विक भोजन करें और ब्रह्मचर्य का पालन करें। हनुमान जी के जो भक्त इस उपाय को पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं, हनुमान जी उनके सभी संकटों को दूर करते हैं, उनके जीवन की सभी परेशानियों का अंत करते हैं और जीवन में सुख समृद्धि प्रदान करते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना ना भूलें। हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। और हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल ks3 radhe-krishna shringar को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.